आसन बना के हम आपको दिखाएंगे तो चलिए शुरू करते बनाना आसन बनाने के लिए सबसे पहले हम दस चेन बना लेंगे जाइन कर लेंगे तीन चेन बनाएंगे और पंद्रा डबल क्रोशिय बनाएंगे 16 हो जाएंगे मन पास डबल क्रोशिय यह सोला हो गए डबल क्रोशिय हमारे पास तीन का चैन और पंद्रा डबल क्रोशिय अब एक चैन लेके फिर स्लिप स्टिस से इसको जाइन कर लेता है यहां पर हम तीन चैन लेंगे यहां चारबर डबल क्रोशिय बनाएंगे एक चैन लेंगे फिर यह दो डबल क्रोशिय चोड़के यहां पर आट पर बनाएंगे यह चारबर बनाया एक चैन लेंगे फिर चारबर यहीं पर ही बनाएंगे यह चैन लेंगे फिर दो डबल क्रोशिय चोड़के यहां पर चारबर बनाएंगे एक चैन लेंगे फिर आट पर बनाएंगे डो डबल क्रोशिय चोड़के एक चैन लेंगे फिर चारबर यहीं पर बनाएंगे बनाएंगे फिर चेन लिया फिर दो चरबर यहीं पर दो चोड़के बनाएंगे एक चेन लिया पर दो छोड़के चार बर यह आठ बर डबल कुशिय बनाएंगे आ यह यह पूरी हो गई यह सबसे पहले तीन चैन लेके हमने चार डबल कुशिय बनाए था फिर यह दो डबल कुशिय चोड़के यह आठबल कुशिय बनाए हम ने पहले बनाया, फिर एक चेन लेके फिर चार बनाया फिर एक चेन लेके फिर अगले दो डबल कुछिया चोलिके चारब बना है गाले मतलब यह दो आट अठ बनेint के ऋडार चार को तरब बनेंका है और आखिर तक हमारा यह चारों कोनों में आठ आठ बढ़ेगा तो चलिए शुरू करते अगला लाइन तीन चेन लेके यहीं पर हम चार बर डबल कोश्य बनाएंगे तीन चेन लिया और तीन बर डबल कोश्य बनाएं चार बर रुगा इस लाइन में हम दो बर बीच में चेन लेंगे एक कर दो इसके पिछले लाइन में हमने एक बर लिया था इसमें बनाएंगे चार बर डबल कुश्य बनाएंगे चार बर डबल कुश्य बनाएंगे अब यह आठ के उपर आठ बर बनाएंगे नोड चरब नोड रभाइस बनाएं था के अदिन दो चेन लेंगे यह बनाएंगे यह कॉर्णनर हमारा आट बड़ बनेवा फिर यहां पर दो चैन लेके यहां चार बड़ बनाएंगे फिर दो चैन लेंगे फिर यहां चार बड़ बनाएंगे फिर दो चैन लेके यहां पर आट बड़ बनाएंगे आट बर दो चैन लेंगे फिर चार बड़ बनाएंगे ऐसे आट बड़ बनाएंगे तो यह लाइना स पूरा करते हैं यह हमारा स्कॉयर बन गया है यह हमारा यह स्कॉयर बन गया और इसको ही हम करते रहेंगे यही बड़ा होता राएगा आपको इतना बड़ा चाहिए अब यह धान रखना है बस बीच में दो बार बनाएं बीच में दो बर बनाएं चार चर का यह चार डबल क्रोशिया कॉर्णर कॉर्णर में हमारा आट बर बनेगा जो आट बर बनेगा उसमें से भी हम चार बर डबल क्रोशिय बनाएंगे बीच में एक चैन लेंगे फिर डब झाल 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 पूरा कर लिया हमने ये सम्में चार चार डबल क्रोशिय बनाया और किनारे किनारे में हमने आट अबर बनाया ये चारो किनारे में हमने ये आट बनाया ये आट बर बनाया पहले चार फिर एक चेन फिर चार और फिर एक चेन लेकर इसमें चार चार बनाया और पूरा किनारे में ये लटकन से लगा दिया ये लटकन तो इस तरह से हमारे ये आश्चन बन गया झाल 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 कि यह वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट्स करके बताना अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब करना वीडियो चैनल को थैंक यू कि यह वीडियो नहीं करना वीडियो दोलाओा है करिसी लग्ता शयम करना वी झान करनाla थैंकुझ in कि यह वीडियो आपको के राइक करना चैनल ऊहित है